Hello India, welcome to Indian AI production. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले how to create a live resume और Live cv मतलब curriculum vitae. तो आज तक आपने बहुत सारे Resume देखे होंगे, one page, two page, three page, different different design के आपने Resume देखे होंगे। बट आज के इस वीडियो में हम बात जो करने वाले वो कोई भी आपने आज तक जो भी Resume देखा होगा उस Resume के बारे में हम बात नहीं करने वाले, हम बात करने वाले Live resume के बारे में। अब ये Live resume का मतलब क्या होता है? तो Live resume का मतलब ये होता है कि भाई आपका Resume कोई भी कहीं से भी एक्सेस कर सकता है। क्या होता है? आपका Resume कोई भी कहीं से भी एक्सेस कर सकता है। अब यहाँ पर आप बोल रहे होंगे कि भाई हम जो भी Resume बनाते हैं तो हमारा जो Resume है वो कोई भी एक्सेस कर लेता है, बट भाई आपका जो Resume एक्सेस होता है वो पीडीएफ फॉर्मेट में होता है, आपको किसी को शेयर करना पड़ता है, राइट, तभी वो Resume एक्सेस होता है। बट मान लो मान लो आपने किसी को शेयर किया और उसके बाद उसकी सिस्टम काम नहीं कर रही है। अब मान लो उसके पास मोबाइल है, तो क्या वो मोबाइल में आपका Resume एक्सेस कर सकता है? ऑब्वियसली यार मोबाइल में उसकी पीडीएफ नहीं रहेंगी तो वो मोबाइल में एक्सेस नहीं कर सकता है, या उसके बाद टैबलेट है तो उस टैबलेट में वो एक्सेस नहीं कर सकता है। तो ऐसी सिचुएशन आती है, तो इसीलिए हमें Live resume बनाना पड़ता है। अब ये Live resume क्या होता है तो इसको हम डीप में जानेंगे, हम उसको किस तरह से क्रिएट करेंगे ये भी हम जानेंगे, और कैसा फॉर्मेट होता है ये भी हम जानेंगे। तो चलो यार हम आगे बढ़ते हैं और स्टेप बाय स्टेप को फॉलो करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं भाई बेस्ट Resume क्या होता है और बेस्ट Cv क्या होता है। तो आपको ऐसा Resume बनाना है कि वो Resume कोई भी कंपनी के पास चला जाए। जैसे कि मान लो आप डेटा साइंटिस्ट हो और आपने डेटा साइंटिस्ट का Resume बनाया है, तो आपका Resume कोई भी कंपनी के पास चला जाए तो वो कंपनी आपका Resume शॉर्ट लिस्टेड करे, मतलब आपको कॉल आए उस पर्टिकुलर पोजीशन के लिए। उस Resume को हम बोलेंगे बेस्ट Resume. अब यहाँ पर बेस्ट Resume कैसे होता है और उसको किस तरीके से क्रिएट करते हैं तो वो वही बंदा बता सकता है जिसका Resume मैक्सिमम कंपनी में सेलेक्ट हुआ है और उसने 100-200 कंपनी में इंटरव्यू दिया है। तो तो यहाँ पर दोस्तों एग्जाम्पल मैं अपनी खुद की देने वाला हूँ, क्योंकि मैंने तीन या चार महीने के अंदर मोर देन 150 कंपनी के इंटरव्यूज दिए। हाँ दोस्तों, 150 कंपनी के मैंने अप्रॉक्सीमेटली इंटरव्यू दिए, उससे भी ज़्यादा होंगे। और हम बात करते हैं कि हमारा Resume कितने कंपनी में शॉर्टलिस्टेड हुआ है, तो आपको बताना चाहूँगा तीन से लेकर चार महीने के बीच में मोर देन 300 कंपनी में मेरा Resume शॉर्टलिस्टेड हुआ है। मुझे एक दिन में 20-30 कॉल आते थे। आज भी मेरे कान में मेरे मोबाइल की जो रिंगटोन है ना वो गूंजती रहती है। मुझे ऐसा लगता है कि भाई मुझे कोई कॉल ही कर रहा है। तो ऐसी सिचुएशन आ चुके हैं। तो जो एक्सपीरियंस है वो एक्सपीरियंस मैं आपके साथ बताने वाला हूँ। और जो मेरा Resume सेलेक्ट हुआ था दोस्तों टायर वन, टायर टू और टायर थ्री, हर एक टायर के कंपनी में मेरा Resume सेलेक्ट हुआ है, ना कि टायर टू और टायर थ्री। और यहाँ पर बताना चाहूँगा जैसे I B M, I B M में मेरा सिलेक्शन हो गया था। और इतना ही नहीं दोस्तों, जो गूगल है, गूगल में भी मेरा फर्स्ट इंटरव्यू हो चुका है जो मैंने Resume क्रिएट किया है। और उसके बाद जो मेरा सेकंड थर्ड इंटरव्यू है वो मैं नहीं कर पाया क्योंकि मुझे मेरे पास टाइम नहीं था और मेरा कुछ प्रॉब्लम चल रहा था। तो जो भी गूगल के अभी जो इंटरव्यू प्रोसेस है उसको मैंने पॉज कर लिया है। और आप बोलोगे कि भाई बाकी की जो कंपनी है बड़ी बड़ी, उन कंपनी में तुम्हारा Resume सेलेक्ट हुआ है, तो आपको बताना चाहूँगा मैं जब भी किसी भी कंपनी को अप्रोच करता हूँ तो मैं, मैं ईजी ऑप्शन यूज़ करता हूँ, मतलब जैसे मुझे फॉर्म फिलअप करने की ज़रूरत ना पड़े।
तो आप लिंक्डइन में जाते हो या नौकरी में जाते हो तो आपको ईजी अप्लाई का ऑप्शन रहता है। और जिस कंपनी में मुझे फॉर्म फिलअप करने की जरूरत पड़ती है या पर्टिकुलर वेबसाइट में जाकर वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, तो मैं उस प्रोसेस को फॉलो नहीं करता। बट आप बोलोगे भाई गूगल में तो वो प्रोसेस है, तो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा गूगल में मैंने अप्लाई नहीं किया था, गूगल की तरफ से मुझे लिंक्डइन के थ्रू मैसेज आया था एचआर का। और यहाँ पर हम बात करते हैं आईबीएम की, तो आईबीएम में मेरा Resume किसी ने रेफर किया था। और इतना ही नहीं, इंडिया के जितनी भी टॉप कंपनी है, तीन कंपनी को आप पकड़ लो, उन तीन कंपनी में से दो कंपनी में मेरा सिलेक्शन हो चुका है ऑलरेडी और मेरे पास ऑफर है, बट मैंने उन कंपनी को ज्वाइन नहीं किया, ना इंडिया की ना यूएस की, राइट। तो मैंने ऐसे कंपनी को ज्वाइन किया जो कंपनी बहुत छोटी है, बट इसके बारे में हम बात नहीं करते। तो यहाँ पर जस्ट आपको बताना चाहूँगा कि भाई आपका Resume कितना बेस्ट होना चाहिए, तो वो बेस्ट Resume कौन सा होगा, तो जिसने बनाया होगा वही आपको सही तरीके से एक्सप्लेन कर सकता है। तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ कि हाँ भाई मैं वो बेस्ट पर्सन हूँ, क्योंकि मेरा जो Resume है वो 300 से ज़्यादा कंपनी में शॉर्टलिस्टेड हो चुका है और इसी के साथ मैंने डेढ़ सौ डेढ़ सौ से ज़्यादा कंपनी को मैंने इंटरव्यू दे चुका हूँ और मेरे पास मल्टीपल टायर वन, टायर टू और टायर थ्री हर एक कंपनी के मेरे पास ऑफर लेटर है। तो इसीलिए मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि भाई आपके Resume का जो फॉर्मेट है वो कैसा होना चाहिए। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं भाई वाई Live resume. ऑब्वियसली यार आपके दिमाग में सवाल तो आ चुका होगा कि भाई वाई Live resume, हमारे पास तो पीडीएफ फॉर्मेट में Resume है, हमारे पास पीएनजी या जेपीजी मतलब इमेज फॉर्मेट में Resume, तो क्या वो Resume वैलिड नहीं है? मैं बोलूँगा दोस्तों हाँ वो वैलिड है, बट आपको एक सिचुएशन बताना चाहूँगा। जैसे मैंने अभी डेढ़ सौ से ज़्यादा इंटरव्यू दी है और उसमें कुछ प्रॉब्लम आए थे। जैसे कि क्या होता है, जब भी आपका इंटरव्यू कंडक्ट होता है तो आपको एक ईमेल आता है और उस ईमेल में आपको बता दिया जाता है, बेसिकली आपको इनविटेशन आता है गूगल मीट का या टीम का आपको इनविटेशन आता है और वहाँ पर आपको मेंशन किया जाता है कि भाई आपका इंटरव्यू किसके साथ होने वाला है या जो इंटरव्यूअर है उसकी इंफॉर्मेशन हाइड भी की जाती है और उसी के साथ आपका जो Resume, उस Resume को अटैच किया जाता है आपके ईमेल में, या जो बड़ी बड़ी कंपनी रहती है तो उनका खुद का पोर्टल रहता है, तो उस पोर्टल की वहाँ पर लिंक रहती है और उस लिंक को सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यूअर ही एक्सेस कर सकता है। तो जैसे वो इंटरव्यूअर वो लिंक को एक्सेस करता है तो वहाँ पर आपका Resume उसको शो होता है और उसके बेसिस के ऊपर आपका इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है या आपको सवाल पूछे जाते हैं। अब मान लो उस सिचुएशन में कोई टेक्निकल खराबी आ जाती है उनके सर्वर पे या ईमेल में जो आपने पीडीएफ लगाई है वो ओपन नहीं हो रही या उसमें कुछ इशू आ रहा है, तो आप क्या करोगे? तो क्या उस सिचुएशन में आपका इंटरव्यू होगा? मोस्ट प्रोबेबली मोस्ट चांस है कि आपका इंटरव्यू हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है, यहाँ पर हम कुछ बात नहीं कर सकते। मान लो उस वर्स्ट सिचुएशन में आपका इंटरव्यू होता है तो इंटरव्यूअर को ये नहीं पता कि भाई आपके पास कौन सा नॉलेज है, राइट। उसको पता है कि भाई एग्जांपल Data Science या पाइथन डेवलपर के लिए आपका इंटरव्यू है, तो आपको उसके ऊपर बेसिक या वो एडवांस क्वेश्चन पूछ सकता है, लेकिन आपने एग्जैक्ट कौन से प्रोजेक्ट किए, आपको कौन सी टेक्नोलॉजी आती है उस पर्टिकुलर डोमेन में, तो वो आपका इंटरव्यू नहीं जान सकता। तो ऐसे सिचुएशन में आपको Live resume की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि आपकी पीडीएफ फाइल आप उसको शेयर नहीं कर सकते और ना ही आपको उसको व्हाट्सअप या ईमेल कर सकते उस दौरान। तो आपको क्या करना है, आपको ऐसा Resume बनाना है, उसकी आपको एक लिंक दे दी है। जैसे एग्जांपल बताना चाहूँगा कि रमेश शर्मा डॉट कॉम, ये वो सर्च करेंगे तो आपका Resume अपने आप ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों उस Resume को हम बोलेंगे Live resume, राइट, और या लाइव curriculum vitae. तो उस Resume को हम किस तरीके से बनाएंगे इसके बारे में हम आगे चल के बात करेंगे। तो आपको सिंपल बताना चाहूँगा कि आप जो भी Resume बनाने वाले हो वो दुनिया में कोई भी बंदा आपकी जो वेबसाइट की लिंक है उस लिंक से वो एक्सेस कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हम वेबसाइट बनाने वाले हैं, बट ऐसा नहीं कि आपको वेबसाइट बनाने के लिए पैसे पे करने पड़ेंगे, बिल्कुल नहीं। आपकी website free of cost host भी हो जाएंगे और यहाँ पर आपको कोडिंग करने की भी ज़रूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, आप टेक्निकल बैकग्राउंड से हो या नॉन टेक्निकल बैकग्राउंड से हो तो आपको यहाँ पर कोडिंग करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको आपकी इंफॉर्मेशन फिल करनी है। और उसके बाद आप सोचोगे कि भाई मुझे कौन सा फॉर्मेट इस्तेमाल करना है, मुझे फॉर्मेट पता नहीं है, बेस्ट फॉर्मेट कौन सा है, आपको उसकी भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बेस्ट फॉर्मेट दूंगा जिसका इस्तेमाल करके आप मैक्सिमम कंपनी में आपका जो Resume वो सेलेक्ट हो जाए। आपको आपका Live resume क्रिएट करना है तो सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में आपको जाना है। तो यहाँ पर मैं क्रोम में आ चुका हूँ, या आप कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हो। और यहाँ पर आपको लिखना है बूटस्ट्रैप मेड। क्या लिखना है? बूटस्ट्रैप मेड, ये यहाँ पर लिखना है। बूटस्ट्रैप मेड दोस्तों एक वेबसाइट है जहाँ पर आपको फ्री टेम्पलेट्स मिलते हैं, फ्री वेबसाइट के टेम्पलेट्स मिलते हैं। अब यहाँ पर आपको मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा दोस्तों, इस बूटस्ट्रैप मेड इस वेबसाइट के ऊपर आपको फ्री एंड पेड टेम्पलेट मिलते हैं, राइट। यहाँ पर ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है और ना ही मैंने इस पर्टिकुलर वेबसाइट से पैसे लिए इस वीडियो को बनाने के लिए। तो आपको बताना चाहूँगा ये फ्री वीडियो है, राइट। बट यहाँ पर आप बोलोगे कि भाई आपने यही वेबसाइट को क्यों चुना है, तो आपको बताना चाहूँगा कि मेरे कंपनी में आज मैंने एक बंदे का Resume देखा, राइट। बेसिकली कुछ आ, ऐसी सिचुएशन आ चुकी थी कि भाई उस सिचुएशन के दौरान मुझे उस बंदे का Resume देखने के लिए मिला। तो यार जब मैंने उसका Resume देखा तो मुझे लगा कि भाई यार क्या बात है यार, एकदम ज़बरदस्त Resume, काश मुझे पहले पता होता तो मैं ये Resume बना लेता। और जब मैंने उसका Resume देखा तो मुझे ये लगा कि भाई ये तो वेब डेवलपर है, तो उसने अपने स्किल का इस्तेमाल करके ये Resume बनाया होगा। बट एट द एंड में मैंने थोड़े कॉर्नर में देखा कि भाई दिस टेम्पलेट या दिस Resume स्पॉन्सर्ड बाय या made by X Y Z, basically Bootstrap made या वो लिखा था। तब मैंने उस लिंक के ऊपर क्लिक किया और मुझे पता चला कि भाई वो Resume बेसिकली उसने एडिट किया है, सिर्फ और सिर्फ टेम्पलेट एडिट किया, ना कि उसने वेबसाइट खुद बनाई है। तो इस तरीके से मुझे बूटस्ट्रैप मेड इस वेबसाइट के बारे में पता चला। और जब मैंने उस Resume को देखा तो मैंने सोचा कि यार चलो यार आपके लिए ये वीडियो बना लेते और आपको भी बता देते कि भाई बेस्ट Resume किस तरीके से बनाते हैं। तो आपको क्या करना है, जस्ट इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। इस लिंक के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको राइट बटन क्लिक करके ओपन लिंक न्यू टैब के ऊपर क्लिक करना है, या आप डायरेक्ट उसके ऊपर क्लिक करके इस वेबसाइट में आ सकते हो। जैसे आप इस वेबसाइट में आते हो तो आपको क्या करना है, जस्ट यहाँ पर आप कुकीज़ के ऊपर एग्री कर सकते हो। तो यहाँ पर ओके बटन क्लिक कर लो और नीचे आओ और नीचे आने के बाद आपको मल्टीपल वेबसाइट के टेम्पलेट मिलेंगे। क्या मिलेंगे? मल्टीपल वेबसाइट के टेम्पलेट मिलेंगे। तो आपके प्रॉब्लम के हिसाब से आप कोई भी टेम्पलेट चूज कर सकते हो। फिलहाल आज का जो हमारा वीडियो है वो है Resume के ऊपर। तो हम क्या करेंगे, हम Resume का टेम्पलेट चूज करेंगे। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आपको एक यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा माय Resume. यहाँ पर दिख रहा है आपको माय Resume. तो माय Resume के नीचे आपको थ्री ऑप्शन मिलेंगे, एक है डेमो, दूसरा है डाउनलोड और तीसरा है बाय। तो हमें बाय करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, डेमो इसके ऊपर राइट बटन क्लिक करेंगे माउस की और उसके बाद ओपन लिंक इन न्यू टैब के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारा यहाँ पर एक टेम्पलेट ओपन हो चुका है। इसी तरीके से आपको दूसरा टेम्पलेट ओपन करना है जिसका नाम है आई पोर्टफोलियो। तो यहाँ पर भी आपको डेमो के ऊपर माउस की राइट बटन क्लिक करनी है और उसके बाद ओपन लिंक न्यू टैब के ऊपर क्लिक करना है। इसी तरीके से आपको और टेम्पलेट ओपन करने तो आप नीचे आओ। हो सकता है आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो Resume के ऊपर अभी फिलहाल दो ही टेम्पलेट अवेलेबल है, लेकिन फ्यूचर में आपको मल्टीपल टेम्पलेट मिल सकते हैं। तो यहाँ पर आप नीचे आते हो तो आप देख सकते हो Resume के रिगार्डिंग कोई और टेम्पलेट है क्या। तो यहाँ पर आप नीचे आओ और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा आप फ्रीलांसर होंगे या आप किसी को गाइड करते होंगे या कंसल्टेंट होंगे तो उसके लिए भी आप क्या कर सकते हो, आप लाइव पोर्टफोलियो बना सकते हो। तो यहाँ पर एक मेंटर का ऑप्शन दिख रहा है, तो ये मेंटर का टेम्पलेट है, तो इसको भी आप डेमो करके ओपन कर सकते हो, राइट। तो चलो सबसे पहले हम बात करते हैं माय Resume इस टेम्पलेट के बारे में। तो जैसे आप ओपन करते हो तो देखो दोस्तों आपको किस तरीके से इंटरैक्टिव वे में आपका जो Resume ओपन हो चुका है। ये जो Resume ये आप लैपटॉप में या कंप्यूटर में देख सकते हो, आप ये टैबलेट में देख सकते हो, तो टैबलेट के लिए भी ये प्रॉपर डिज़ाइन किया है। उसके बाद यहाँ पर आप मोबाइल के लिए देखोगे तो मोबाइल के लिए भी ये प्रॉपर डिज़ाइन किया है। तो आपका Resume कोई भी डिवाइस में ओपन हो जाएगा तो ये कंफर्टेबल है, ये एकदम फ्लेक्सिबल है, राइट। तो फिलहाल हम बात करते हैं भाई पीसी मोड में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर सबसे पहले आपका नाम आएगा और उसके बाद आपकी जो भी पोजीशन होगी तो यहाँ पर आप डाल सकते हो, जैसे कि I am photographer, I am a Python developer, I am a data scientist, I am a U I U X developer, I am a software developer, right, I am H R, या कोई भी आपकी पोजीशन हो तो यहाँ पर आप एडिट कर सकते हो। इसको किस तरीके से एडिट करना है हम आगे चल के बात करेंगे। इसी तरीके से आप यहाँ पर आपके जो भी सोशल मीडिया लिंक्स है तो यहाँ पर आप सोशल मीडिया डाल सकते हो, जैसे कि फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है, ट्विटर है, तो यहाँ पर आप डाल सकते हो। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते हो तो देखो आपका इंटरेक्टिव मोड में आपका जो Resume ओपन हो जाता है, या आप डायरेक्ट इसके ऊपर भी क्लिक करते हो तो आपका अबाउट अस ऑप्शन ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आपकी इन्फॉर्मेशन आप डाल सकते हो, आपका यहाँ पर फोटो डाल सकते हो, आपके यहाँ पर डिजिग्नेशन डाल सकते हो, आपको थोड़ा शॉर्ट में दो लाइन के अंदर आपका करियर ऑब्जेक्टिव आपको बताना है तो यहाँ पर आप बता सकते हो। उसके बाद आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर आप डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पर और आप शॉर्ट इन्फॉर्मेशन आपके बारे में डाल सकते हो। नेक्स्ट है फैक्ट्स। नेक्स्ट यहाँ पर आप फैक्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन दे सकते हो, बेसिकली आपके कोई फैक्ट्स है तो यहाँ पर आप दे सकते हो। ऐसा नहीं कि आपको फैक्ट्स से बताने है तो यहाँ पर कोई भी आपका जो टॉपिक है यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हो और यहाँ पर उसकी न्यूमेरिकल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे सकते हो। उसके बाद स्किल्स, स्किल्स का जो यहाँ पर ऑप्शन है दोस्तों मुझे बहुत अच्छा लगा, जैसे कि यहाँ पर आपकी जो भी स्किल्स है उसको शॉर्ट में यहाँ पर एक्सप्लेन करो और उसी के साथ आपको जो एक्स वाई जेड स्किल्स है वो कितनी आती है, hundred percent, eighty percent, ninety percent. मैं तो यहाँ पर आपको सजेस्ट करूँगा कोई भी स्किल होंगी वो अस्सी परसेंट के ऊपर होनी चाहिए, राइट, या सेवेंटी परसेंट, उससे कम होती हो तो आ, वो ख़राब तरीका है उसको डालने का, या आप उस स्किल को डालो मत, या डालना है तो आपको डायरेक्ट सत्तर के ऊपर उसको मेंशन कर दो, राइट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि भाई आपकी स्किल कितने अच्छी तरीके से मतलब इंटरेक्टिव वे में यहाँ पर शो हो रही है। उसके बाद बारी आती है भाई दोस्तों Resume की। तो यहाँ पर आप देखो Resume, इस बटन के ऊपर भी आप क्लिक करोगे तो आपका Resume सेक्शन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके Resume में भी करियर ऑब्जेक्टिव है, यहाँ पर आप डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पर समरी, तो आप शॉर्ट में आपकी समरी डाल दो। उसके बाद जो भी आपका एक्सपीरियंस है वो राइट साइड के कॉलम में यहाँ पर आपकी इन्फॉर्मेशन डाल दो, आपकी कंपनी का नाम, कब से आप यहाँ पर काम कर रहे होंगे और वो कौन से लोकेशन पे अवेलेबल है, आपकी पोजीशन है, तो यहाँ पर आप डाल सकते हो। और लेफ्ट साइड Resume के लेफ्ट साइड कॉलम कॉलम में आपका एजुकेशन डाल दो और एजुकेशन की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप फिलअप कर सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों आपका पोर्टफोलियो, तो आप यहाँ पर पोर्टफोलियो डाल दो। और उसके बाद आपने कुछ आ, मतलब आप कोई सोशल एक्टिविटी करते हो उसकी फोटोज़ है तो यहाँ पर आप डाल दो। आपने एप्लीकेशन बनाए तो मल्टीपल एप्लीकेशन वो किस तरह से दिखती है यहाँ पर डाल दो, या आपका कोई प्रोजेक्ट होगा तो उसका वीडियो या आप यहाँ पर उसका फोटो डाल सकते हो, राइट। तो मल्टीपल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप पिक्चर के फॉर्मेट में डाल सकते हो, राइट। या आपने अचीवमेंट किया है, आपको कुछ गोल्ड मेडल मिला है उसका फोटो है आपके पास वो डाल सकते हो, या आप फोटोग्राफी करते हो तो वो भी आपका मतलब कुछ हॉबीज़ होंगे तो वो हॉबीज़ भी यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हो। नेक्स्ट हम बाहर ही आते हैं कि भाई सर्विसेज, सर्विसेज मतलब आप कुछ सर्विसेज देते हो तो अच्छी बात है, या कुछ आपने अचीवमेंट किया तो अचीवमेंट के बारे में डाल दो, राइट। या आपने कुछ प्रोजेक्ट्स किए होंगे, राइट, तो आप प्रोजेक्ट्स यहाँ पर ऑप्शन दे दो और थोड़ी शॉर्ट इन्फॉर्मेशन दे दो, और उसके बाद जो भी आपके प्रोजेक्ट्स है उसके नाम डाल दो और थोड़ी उसकी डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दे देने का। नेक्स्ट हम बातें आते हैं टेस्टिमोनियल की। तो टेस्टिमोनियल में आप यहाँ पर आपकी इन्फॉर्मेशन डाल सकते हो, या आपको कुछ एप्रिसिएशन मिला है आपकी एक्स वाई जेड कंपनी से तो आप यहाँ पर एप्रिसिएशन आप यहाँ पर हेडिंग दे सकते हो। उसके बाद जो भी कंपनी ने आपको एप्रिसिएशन दिया है तो उसका लोगो, उस कंपनी का नाम डाल दो, और यहाँ पर जो भी आपको कुछ एप्रिसिएशन मिला, कुछ लाइन मिले तो यहाँ पर आप डाल सकते हो। नेक्स्ट हम बारी आती है कॉन्टैक्ट्स, तो यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट्स इन्फॉर्मेशन दे दो, आपकी लोकेशन है, ईमेल है, कॉल है, और कोई बंदा आपसे कॉन्टैक्ट करना चाहता है तो यहाँ पर वो अपनी इन्फॉर्मेशन फिलअप करेगा और आपको आपके ईमेल में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे। तो दोस्तों ये है एक आपका Resume इंटरैक्टिव वे में बनाने का, और आपका ये जो Resume वो Live resume रहेगा, कोई भी इस Resume को देख सकता है। नेक्स्ट बात आती है कि भाई आपके यहाँ पर और नाम डाल सकते हो शॉर्ट में, और यहाँ पर आपकी शॉर्ट इन्फॉर्मेशन बेसिकली आप यहाँ पर टाइटल डाल दो, फिर से यहाँ पर आपके सोशल मीडिया लिंक रहेंगे, राइट। और उसके बाद यहाँ पर कॉपीराइट डाल दो, आपका नाम copyright by X Y Z, और यहाँ पर डिज़ाइन बाय, इस ये जो मार्क है दोस्तों इस मार्क को आप हटा नहीं सकते, इसको हटाने के लिए आपको पैसे पे करने पड़ेंगे। और, और यही मार्क की वजह से मुझे पता चला कि भाई हम इस प्लेटफॉर्म के ऊपर हमारा Resume बना सकते हैं। तो दोस्तों ये हो गया एक ऑप्शन, मतलब एक तरीका जिस तरीके से आप Live resume बना सकते हो। हमारे पास एक दूसरा फॉर्मेट है, तो इस फॉर्मेट के लिए ये डेमो ऑप्शन मैंने ओपन किया था, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों ये उससे भी अच्छा भारी फॉर्मेट है। तो जैसे कि यहाँ पर आपका फोटो रहेगा, यहाँ पर भी आपका फोटो रहेगा बैकग्राउंड, और यहाँ पर आपका नाम रहेगा जैसे Alex Smith, I am a designer, I am a data scientist, I am a software developer, I am analyst, I am H R. तो ये अपने आप आता रहेगा, राइट। और आप उसको नीचे करते हो तो आपको अबाउट्स ये आपकी इन्फॉर्मेशन मिलेंगी, यहाँ पर आपकी शॉर्ट इन्फॉर्मेशन आप डाल सकते हो विथ फोटो के साथ। नेक्स्ट आपके फैक्ट्स है, तो यहाँ पर आप कुछ भी एडिट कर सकते हो। स्किल्स है, सेम ऑप्शन है जो हमारे पहले Resume में था, बट यहाँ का डिज़ाइन अलग है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Resume की, तो यहाँ पर आप इसके ऊपर भी क्लिक करोगे तो Resume का सेक्शन ओपन हो जाएगा। सेम यहाँ पर ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप एडिट कर सकते हो। पोर्टफोलियो है, सेम उसके बाद यहाँ पर सर्विसेज, तो सर्विसेज की जगह पर आपको क्या करना है, आप, आ, कंसल्टेंट हो या आप फ्रीलांसर हो तो आप यहाँ पर सर्विसेज डाल दो, लेकिन आप स्टूडेंट हो या आप एम्प्लॉय हो तो आपको यहाँ पर डालना है प्रोजेक्ट्स, और प्रोजेक्ट्स की यहाँ पर इंफॉर्मेशन डालनी है, मतलब मल्टीपल प्रोजेक्ट्स डालो। और उसके बाद क्या करना है आपको, उस प्रोजेक्ट की आपको शॉर्ट इन्फॉर्मेशन दे देनी है। उसके बाद आप नीचे आते हो तो यहाँ पर टेस्टिमोनियल है, तो यहाँ पर आप डाल सकते हो जो भी डालना है। उसके बाद एक कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। तो इस तरीके से दोस्तों आप Resume design कर सकते हो, राइट। तो ये हो गया हमारे पास दो फॉर्मेट, जिस तरीके से हम Resume design करते हैं। आपको जो फॉर्मेट अच्छा लगे वो आप कर सकते हो। मैं आपको प्रीफर करूंगा कि भाई ये जो फॉर्मेट है इस फॉर्मेट को आप, आप फॉलो करो। इसको किस तरीके से एडिट करना है इसके बारे में हम आगे चल के बात करने वाले हैं, आप चिंता मत करो। और उसके बाद हमारा तीसरा टेम्पलेट हमने ओपन किया था मेंटर का। तो आप कंसल्टेंट हो या फ्रीलांसर हो या आप, आ, मेंटर करते हो या आप गाइड करते हो, तो आप इस तरीके का फॉर्मेट का इस्तेमाल करके भी आपका, आप आपका पोर्टफोलियो बना सकते हो, राइट। तो ये थोड़ा डिफरेंट है, जो हमारे पिछले दो टेम्पलेट्स थे इससे थोड़ा डिफरेंट है। तो आप इसको देखिए, आपके हिसाब से आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर आपका पोर्टफोलियो बना सकते हो। अब बारी आती है कि भाई हमारा जो Resume है उसको हम किस तरीके से एडिट करें और उसको हम पब्लिक किस तरीके से करें। तो आपको क्या करना है, जो भी आपने टेम्पलेट चूज़ किया वहाँ पर उसके बाद आपको राइट साइड के टॉप कॉर्नर में फ्री डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इस बटन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इस बटन के ऊपर क्लिक करते हो तो आपको थ्री ऑप्शन मिलेंगे। एक है I portfolio free, pro and membership. तो हमें मेंबरशिप एंड प्रो, प्रो को देखना नहीं है, ये डिपेंड करता है कि आपको यूज़ करना है कि नहीं करना है, राइट। यहाँ पर मैं आपको मोटिवेट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। आपको क्या करना है, आई पोर्टफोलियो के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको जो भी सर्विस मिलेंगी वो फ्री रहेंगे, बट यहाँ पर हमें दो ही सर्विस मिलेंगी। एक है use in personal and commercial project, तो ये हम पर्सनल एंड कमर्शियल प्रोजेक्ट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, हमें कोई कॉपीराइट नहीं मिलेगा। नेक्स्ट है नंबर ऑफ वेबसाइट और डोमेन, मल्टीपल मतलब अनलिमिटेड है, हम कितने भी वेबसाइट या डोमेन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके बाद बाकी के फीचर हमें नहीं मिलेंगे। तो अभी हमें क्या करना है, हमें यही कॉलम में आना है आई पोर्टफोलियो फ्री में, और यहाँ पर डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो इस बटन के ऊपर आप क्लिक करते हो तो आपकी एक जिप फाइल डाउनलोड हो जाती है, यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में देख सकते हो, एकदम छोटी फाइल है। नेक्स्ट आपको क्या करना है, जहाँ पर ये फाइल डाउनलोड हो चुकी है वहाँ पर आपको जाना है। तो मेरे केस में यहाँ पर ये फाइल आ चुके है और इसको भी आपको क्या करना है, आपको एक्सट्रैक्ट करना है। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए आप राइट बटन क्लिक करो, उसके बाद एक्स्ट्रा फाइल के ऊपर क्लिक करो। जो भी आपको एक्स्ट्रा करने का सॉफ्टवेयर होगा आपके सिस्टम में तो उससे उसको एक्सट्रैक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं अभी ओके बटन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, तो अभी मेरी यहाँ पर फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। तो अभी मैं क्या करूँगा, इस फोल्डर में चला जाऊँगा। इस फोल्डर में आने के बाद आपको ये प्रोजेक्ट फाइल मिलेंगे आई पोर्टफोलियो, तो इसके ऊपर क्लिक करो। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपकी जो वेबसाइट का जो प्रोजेक्ट है वो सारा का सारा प्रोजेक्ट इस फॉर्मेट में आपको दिखेगा। हमें इंटरेस्ट है इंडेक्स फाइल में, क्या है, हमें इंटरेस्ट है इंडेक्स फाइल में। इंडेक्स फाइल को आप ओपन करेंगे तो इंडेक्स फाइल अलग-अलग फोल्डर को एक्सेस कर लेती अपने आप। तो आपको क्या करना है, इस इंडेक्स फाइल के ऊपर डबल क्लिक करना है, तो आपकी इंडेक्स फाइल क्या होंगी, ऑटोमेटिकली जो डिफॉल्ट ब्राउजर है उस ब्राउजर का इस्तेमाल करके आपकी वेबसाइट लॉन्च हो जाएंगी। तो चलो इस एचटीएमएल फाइल के ऊपर हम क्लिक करते हैं।
डबल क्लिक करना है आपको। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो हमारी जो वेबसाइट है वो लॉन्च हो चुकी है और जो हमने Resume देखा था ऑनलाइन बूटस्ट्रैप मेड के ऊपर, वही सेम Resume यहाँ पर हमारे सिस्टम में, आपके लोकल सिस्टम में लाइव आपको दिख रहा है, राइट। यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हो सेम जो वेबसाइट हमने देखी थी वही वेबसाइट हमारे सिस्टम में आ चुकी है। अब बारी आती है कि भाई इस वेबसाइट को हम किस तरीके से एडिट करें। यहाँ पर जैसे कि मान लो यहाँ पर इंफॉर्मेशन है अलेक्स स्मिथ, तो इस अलेक्स स्मिथ की जगह पर मैं अपना नाम कैसे डालूँ, I am a freelancer, I am a Python developer, यहाँ पर मैं कैसे जानकारी लिखूँ, राइट। यहाँ पर मैं अपने अबाउट के बारे में अपनी जानकारी कैसे लिखूँ, फोटो कैसे लिखूँ, इन शॉर्ट इस वेबसाइट को मैं किस तरीके से एडिट करूँ। तो आपको क्या करना है, फिर से आपके प्रोजेक्ट फाइल में जाना है। तो हमारी ये प्रोजेक्ट फाइल है, तो आपने इंडेक्स फाइल को डबल क्लिक करके ओपन किया था। अब हमें क्या करना है, इस फाइल को हमें ओपन करना है एडिटर में। तो इस फाइल को सबसे पहले सेलेक्ट करो, उसके बाद राइट बटन क्लिक करो और राइट बटन क्लिक करने के बाद आपके सिस्टम में जो भी एडिटर होगा, राइट, तो उस एडिटर को ओपन करो। फिलहाल मेरे सिस्टम में एडिट विथ नोट पैड है, आपके सिस्टम में नोट पैड होगा, बट मेरे सिस्टम में नोट पैड प्लस प्लस है और मैं अभी डेवलपर हूँ तो भाई मेरे सिस्टम में बहुत सारे एडिटर है, लेकिन आप डेवलपर नहीं होंगे तो आपके सिस्टम में नोट पैड तो ज़रूर होगा, तो ओपन विथ नोट पैड कर लेना, राइट। और आप note pad plus plus download करना चाहते हो तो एकदम सिंपल है, तो इसको आप डाउनलोड करो और इसमें आपको ओपन करना है। तो अभी मैं नोट पैड प्लस प्लस में ओपन कर लिया है। अब हमें क्या करना है, आपको थोड़ा एच टी एम एल का नॉलेज है तो आप इसको अच्छी तरीके से एडिट कर सकते हो। आपको एच टी एम एल का नॉलेज नहीं तो कोई बात नहीं, मैं आपको अभी कुछ ट्रिक्स बताने वाला हूँ और उस ट्रिक्स का इस्तेमाल करके आप क्या कर सकते हो, इसको एडिट कर सकते हो। तो सबसे पहले हम जाते हैं अपने वेबसाइट के ऊपर और वेबसाइट में क्या लिखा है, अलेक्स स्मिथ। तो इस टेक्स्ट को कॉपी करो। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर आना है, आपको यहाँ पर आना है हमारे एडिटर में और यहाँ पर कंट्रोल प्लस एफ बटन को प्रेस करो। इसके बाद यहाँ पर फाइंड व्हाट लिखा है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जो कॉपी किया था वो यहाँ पर पेस्ट करो। तो मैंने अलेक्स स्मिथ पेस्ट किया। उसके बाद फाइंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करो। तो फाइंड नेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पर दिख रहा है अलेक्स स्मिथ यहाँ पर आ चुका है। तो इस अलेक्स स्मिथ की जगह पर आपको क्या करना है, आपका नाम डालना है। तो मैं यहाँ पर डाला अपना नाम, तो इसको मैं कैंसिल कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ Indian AIP, राइट। उसके बाद यहाँ पर आप डालोगे भाई I am developer आ चुका है, तो यहाँ पर I am को कॉपी करो और उसके बाद यही फाइंड व्हाट की जगह पर पेस्ट करो। उसके बाद फाइंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करो। तो देख रहे हो I am यहाँ पर लिख के आ चुका है। और I am आने के बाद यहाँ पर देखो डिज़ाइनर, डेवलपर, फ्रीलांसर जो हमें यहाँ पर एनिमेशन के द्वारा हमारे पास दिख रहा था वेबसाइट में। तो यहाँ पर मैं I am तो वैसे ही रहने दूंगा और यहाँ पर मैं डालूंगा I am a data scientist, data scientist, scientist, okay. उसके बाद भाई यहाँ पर मैं डालूंगा एम एल डेवलपर डालूंगा या मैं पाइथन डेवलपर डालता हूँ, पाइथन डेवलपर, जो भी आपकी पोजीशन होंगी यहाँ पर आप डाल दो यार। उसके बाद मैं डालूंगा फ्रीलांसर, उसके बाद डालूंगा मैं ए आई इंजीनियर, इंजीनियर, राइट। तो ये मैंने अपने हिसाब से डाला है मेरी पोजीशन। अब आपको क्या करना है, इस फाइल को सेव कर देना है, राइट। तो जितना आपको एडिट करना है तो एडिट करने के लिए सेम ट्रिक आपको अप्लाई करनी है। आपको यहाँ पर आना है, जो भी टेक्स्ट है उसको कॉपी करो और इस फाइल में सर्च करो और उस जगह पर आपको एडिट करना है, राइट। और उसके बाद आपको इस फाइल को सेव करना है।
सेम लोकेशन पे जस्ट कंट्रोल एस बटन दबाना है, कुछ नहीं करना है। और उसके बाद आपकी जो वेबसाइट है इसको फिर से रिफ्रेश करो। तो यहाँ पर मैं रिफ्रेश बटन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। रिफ्रेश करने के बाद आप ऊपर जाओ अभी, और भाई रिफ्रेश नहीं हुआ है यार, क्यों नहीं हुआ है? रिफ्रेश नहीं हुआ है, फिर से रिफ्रेश करते हैं। नहीं भाई रिफ्रेश, आप देख सकते हो भाई रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पर अपडेट हो चुका है Indian aip. देख रहे हो आप, Indian aip यहाँ पर अपडेट हो चुका है। तो इसी तरीके से मुझे लगता है अलेक्स दो बार आऊँगा तो क्या करना है, इसको फिर से कॉपी करो और इसको यहाँ पर फिर से सर्च करो। यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, find all in current document. तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि भाई किस किस जगह पर ये अवेलेबल है। तो देखो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो लाइन नंबर 75 में अवेलेबल है और लाइन नंबर 256, तो दोनों जगह हम चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं I am Smith जगह पे Indian aip लिखा और उसके बाद लाइन नंबर 256, तो यहाँ पर आते हैं 256, तो यहाँ पर आ गए हम 256। देखो तो इसको भी हम क्या करेंगे, रिमूव करेंगे और यहाँ पर लेंगे Indian aip, तो आपका यहाँ पर नाम डालो। तो इस तरीके से आप सर्च कर सकते हो कि भाई आपका जो आपको कौन सी टैग कौन सी जगह पे एडिट करने हैं। तो इसको आप सेव करो कंट्रोल एस बटन प्रेस करके और फिर से आपकी वेबसाइट को आप रिफ्रेश करो। तो देखो अभी हम रिफ्रेश करने के बाद हमारा यहाँ पर नाम आ चुका है Indian A I P, Indian A I P यहाँ पर भी नाम आ चुका है और I am a Python developer, right. अब यहाँ पर आ जाएगा भाई I am a data scientist, I am A I engineer, I am a freelancer. तो इस तरीके से यहाँ पर आपकी साइट को आप एडिट कर सकते हो। आई होप आपको समझ में आ चुका है कि भाई हमें कौन से फॉर्मेट का Resume यूज़ करना है और उसको हम किस तरीके से एडिट कर सकते हैं। अब बारी आती है कि भाई हमारे इस वेबसाइट को हमने डिज़ाइन कर लिया, हमने एडिट कर लिया, हमें नॉलेज नहीं था वेबसाइट डेवलपर का, तभी भी हमने इसको एडिट कर लिया। अब बारी आती है कि भाई हमारा Resume पब्लिकली अवेलेबल हो, कोई भी इस Resume को एक्सेस कर पाए। तो उसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए मैंने स्पेशल वीडियो बनाया है। तो आपको क्या करना है, आपको जाना है क्रोम में और सर्च करना है यूट्यूब। यूट्यूब ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है, क्या लिखना है, आपको लिखना है Indian AI Production और आपको नेक्स्ट लिखना है हेरोकू, हेरोकू, राइट। और उसके बाद आपको एंटर बटन प्रेस करनी है। अब यहाँ पर आपको एक वीडियो मिलेगा, M L project deployment using Flask with Heroku breast cancer detection app using machine learning. तो इस वीडियो को आप देखो, या आप ओके मल्टीपल वीडियोस है बट इस वीडियो को आप देख लोगे। तो इस वीडियो को देखो, इस वीडियो में मैंने बताया कि भाई प्रोजेक्ट किस तरीके से क्रिएट करते हैं। तो आपको प्रोजेक्ट क्रिएट करने करना है। ऑब्वियसली आपने प्रोजेक्ट क्रिएट किया है और आपकी प्रोजेक्ट की फाइल ये वाली है, राइट। तो ये फाइल हमारे पास ऑलरेडी है। तो आपको क्या करना है, उस फाइल का इस्तेमाल करके हम हेरोकू के ऊपर किस तरीके से हमारे वेबसाइट को पब्लिक करते, तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन मैंने इस वीडियो में बताई है। लेकिन हो सकता है यार आपको थोड़ा दिक्कत आ सकता है, आपको समझने में दिक्कत आ सकती है। आप बोलोगे भाई हम बेसिकली आईटी डिपार्टमेंट, बेसिकली हमने आईटी की स्टडी नहीं की, हमें ना वेबसाइट समझ में आता है और ना उसको हमें लॉन्च करना आता है, तो कोई दिक्कत नहीं। आप जिस भी डोमेन में होंगे, जैसे कि आप पाइथन डेवलपर हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि भाई मुझे पाइथन डेवलपर के लिए Live resume design करना है, मुझे सिखाओ। तो यहाँ पर मेरे पास मल्टीपल कमेंट्स आती है, मोर देन वन, 100 कमेंट्स आते हैं पाइथन डेवलपर के लिए। तो मैं क्या करूँगा, पाइथन डेवलपर के लिए किस तरीके से Resume बनाना है, किस तरीके से Resume बनाना है लाइव, ये उसके लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। आप डेटा साइंटिस्ट के लिए Live resume बनाना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि भाई create video for data science live resume, इसके लिए मैं Resume बनाऊंगा। तो इसके लिए सेपरेट मोर देन 100 कमेंट होनी चाहिए, राइट। तो जो भी डोमेन के लिए, जो भी पोजीशन के लिए आप Resume बनाना चाहते हो, बेसिकली Live resume, तो उस डोमेन के लिए मैं वीडियो बना सकता हूँ, बट मुझे मोर देन 100 कमेंट होनी चाहिए with respect to job position, right. मान लो आपकी लाइक्स, आपकी लाइक्स मोर देन 100 आती है, मोर देन 100 आती है और कमेंट्स भी मोर देन 100 आता है, तो मैं क्या करूँगा, डेटा साइंटिस्ट के लिए किस तरीके से Live resume क्रिएट करना है तो उसके लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। आपको पूरा जो हमारा ये Resume है ना, इस Resume को हम किस तरीके से एडिट करते हैं ए टू जेड, और बेस्ट डेटा साइंटिस्ट के लिए हम किस तरीके से Resume बनाएंगे इसको मैं आपको बताऊंगा। और वो resume मोर देन 100, 200 और 300 कंपनी उसको कभी भी रिजेक्ट नहीं कर पाएंगी, ऐसा Resume आपको मैं बना के दूंगा, राइट। और उसको किस तरह से हेरोकू के ऊपर अपलोड करते, लाइव पब्लिश करते, इसके बारे में भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा, राइट। तो बस आपको क्या करना है, 100 लाइक्स होने चाहिए और उसके बाद 100 कमेंट्स होने चाहिए मिनिमम, दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई होना चाहिए, तभी मैं डेटा साइंटिस्ट के लिए Live resume क्रिएट करूंगा। तो आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। ये जो वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, मैंने कोशिश किया कि भाई आपको हर एक चीज़ डीप में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ, बट पूरी चीज़ें तो मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगा। तो जितना भी मैंने आपको बताया है वो आपको समझ में नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं, आपको इस वीडियो को और एक बार देखो, उसके बाद भी आपको समझ में नहीं आता है और एक बार आप देखो, और उसके बाद भी आपको समझ में नहीं आता है तो यार कमेंट बॉक्स में बताओ, मैं और डीप में जाकर आपको ये चीज़ एक्सप्लेन करूँगा। तो चलो यार, तब तक के लिए आप क्या करो, जो भी मैंने बताया उसको समझो और उसके बाद एक्सपेरिमेंट करो। यहाँ पर जो भी मैंने आपको टेम्पलेट्स बताए तो उस टेम्पलेट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलो दोस्तों, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सीखते सिखाते कुछ इंप्लीमेंट करते रहो। धन्यवाद।